नमस्ती जैंडी किचन में आपका स्वागत है और आप सभी को नवरात्री की हाथ इक शुपता होना है और इसके उपलक्षम में मैं आपके लिए लाई हूं ब्रत में खाय जाने वाले आलो की हलवे की रेसिपी इस हलवे को आप बनाएंगे तो आप इसके फैन हो जाएंगी और आप इसको हमेशा नॉर्मल दिनों में भी बना के खाना पसंद करेंगे यह हलवा भी बहुत ही टेश्टी होता है और एकदम मुह में रखते ही मुह में कुल जाता है और इसको आप कभी भी बना सकते है क्योंकि आलो तो हमेशा ही अवेलेबल होते है तो चलिए बनाना आप छोटी-छोटी साइज के आलो भी ले सकते हैं तो इस बात का ध्यान अगना है कि आलो को हमें बहुत अच्छे से बॉइल करना है अलो अंदर तक बॉइल होना चाहिए क्योंकि हमको इसका हल्वा बनाना है तो यह अच्छे से बॉइल हो गया है हम इसका चिल्का हटा ल अच्छा बने और बहुत ही अच्छा कलर आए तो इस तरीके से जहां भी आपको कुछ दाग दिख रहा है आलो में आप उसको हटा ले नाइव से और हम इसके पीसिस कर लेंगे ताकि हमको अलोला बनाने में आशन अच्छा हसा नहीं रहा है तो इस तरीके से- अगर आलो बीच में कुछ ख़राब हो तो हम इसको भाभ कर सके निकाल सके क्योंकि 2-2 बालो उपषे बहुआश होता हाल कि अंदर से खराब हो जाता है और इसको हाथ से चमल से जैसे भी आप कमफ़र्टेबल हो वैसे इसको मसल ले तो आलो भी हलका सा गरम था तो हमने स्पून से इसको मसल लिया इस तरीके से और यह हमने आदा कप दूद लिया है जिसमें हमने 10-12 केसर की पत्या डाल दिये और इसको थोड़ सा गरम कर लेंगे जिससे केसर का बहुत ही अच्छा कलर आजाए दूद में और यह दूद हम हल्वे में कामल लेंगे अब हमने गैस अन कर दिया उसके उपर एक बर्थन रख ताकि आपके हल्वा चिपके ना नीचे अगर आप दूसरी कड़ाई उसमें लेते हैं तो आपका हल्वा चिपक सकता है तो घी गरम हो गये हमारे अब हम इसमें जो मैश की आलू थे वो डाल देंगे और इसको अच्छे से दीमी दीमी आज पर भूनेंगे ताकि गी आलू का कलर चेंज हो गया है जी की साथ में आलू को बहुत अच्छे सामने बून लिया है इस इसे स्टेश पर हम इसमें डाल Дूथ के रखते होई केसर वाला दूद्थ ताकि नीचे लगे ना तो जो हम मिल्क हमने डाला था वो आलो के साथ में अच्छे से मिक्स हो गया है और हल्वा पतला होके फिर वापस अगाड़ा होना शुरू हो गया है अगर आपके पास मलाई है तो आप मलाई भी डाल सकते हैं और इस स्टेज पर हम इसमें डाल देंगे हाफ कटोरी शुगर यह अलू मीठा है इसलिए हमने शुगर कम इस्तमाल किये अगर आपका अलू फीका है तो आप शुगर को एक कटोरी या 3-4 भी डाल सकते हैं इसमें आप अपने टेस की साफ से और इसको लगातार चलाते रहना है आज को दीमें ही रखना है नॉन श्ट हल्वा हमाराची से बन गया है जब हम इसमें दूट डालते हैं तो यह थोड़े सा विक्रा विक्रा हो जाता है इसलिए हम यहां पर बन टेबल स्पून गी और यूज कर रहे तो हमने यह आपकुल 4 टेबल स्पून गी यूज किया है आलू का बहुत ही टेस्टी हल्वा बन सकते हैं इस हल्वे को यह आप्शनल है इसके बिना भी यह उतना ही टेस्ट लगेगा अब इसको मिला लेंगे अच्छे से और एक प्लेट में ले लेंगे और थोड़ी से बच्ची के ड्राइफ्रूट भी उपर से डाल देंगे गानेश के लिए तो थोड़ी से बच्चाव हमने पिस्तर डाल दिया है थोड़ी सी बदाम डाल दी उपर से और थोड़ी सी हमने ड्राइफ गुलाब की पंकुडिया डाल दी है तिससे हमारा जो आलू की हल्वे का गलर है वो बहुत ही इनहेंस हो और बहुत ही अच्छा लगे यह देखिए तो बहुत ही टेश्टी हल्वा बनके तयार है हमारा आलू का तो आप इसको एक बार जरूर बनाके देखें आपको बहुत पसंद आएगा और आप इसको बार बार बनाके खाना पसंद करेंगे क्योंकि यह बहुत ही जल्दी से बन जाता है और बहुत ही टेश्टी बनता है तो हाँ आपको चैनली किचिन की आलो के अलो की रेसिपी कैसी लगी अगर अच्छी लगी तो लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो देखने करें